मति मारो पिरन को नातर बखते सुधी वही आखी आवे मति मारो पिरन को नातर बखते सुधी वही आखी आवे अरे तेहली सुधी मडए पे आले पेहली हम किन पे मगाई लेवा तवी सुधी वही आथी आवे तूजी सुधी सावन में आवे तूजी सुधी सावन में आवे राकी पांद हो किन के आथ बखते सुधी वही आखी आवे किन दे देन सुधी कार्थे कमे आ वे तूजी आखी अखी आवे तूजी सुधी मन आम पूदें किनकोना तब कते सुधिक बैया किया आप्मे आरे चोती सुधिक माई केकी आवे चोती में कोनों दिखावे रूक पकते सुधिक बैया किया आरे मत मारिये मगवाल ने छोड़ दिया और रुकमरी को लेकर के भगमान दोहरी का नगरी के लिए चले आए हैं भगवान का बड़े विद्धान के शाथ में दोहरी का नगरी में विवा हुआ रुकमरी के शाथ में पेला विवार रुकमरी के शाथ में दूसरा विवा भगवान का सत्रा जित यदुवंस में था एक परम सुझान करता था वो नित प्रति दिन सूर्य देव का दिहान उसने सूर्य देव का दिहान करके प्रशन करके उनको एक मड़ी पाई थी माराज वो मड़ी रोज आठ वार सोना देती थी बड़ा अच्छा शासा परिवार था जिससे ज़ें रहाएं